Hello guys, welcome to science workshop, this is Kusum here. Guys, BSc part third में Applied Zoology का जो पेपर है उसमें हम करने वाले हैं Sericulture के बारे में। और इससे पहले हम वर्मी कल्चर के बारे में पढ़ चुके हैं, उससे रिलेटेड वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो पहले जाके आप वो भी देख सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एज वेल एज आप मुझे Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। Twitter का जो लिंक है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं Sericulture क्या होता है। देखो, Sericulture जिसको हम हिंदी में रेशम कीट पालन भी बोलते हैं, ठीक है, रेशम कीट पालन हिंदी में इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको इजीली समझ में आ सके, रेशम कीट पालन, ठीक है। Sericulture यानी रेशम कीट पालन, और रेशम कीट यानी कि silk worm, रेशम कीट यानी silk worm. तो silk worm का जो कल्टीवेशन है, silk worm का कल्टीवेशन करते हैं हम, और किस लिए करते हैं? ताकि हमें Silk प्राप्त हो सके, Silk का प्रोडक्शन हम करवा सके, ठीक है। तो Silk प्रोडक्शन के लिए silk worm का कल्टीवेशन किया जाता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम Sericulture बोलते हैं, ठीक है। So cultivating silk worm and extracting silk from them, यानी कि silk worm का कल्टीवेशन करना और उससे Silk को एक्सट्रैक्ट करना, यही प्रोसेस जो है वो Sericulture कहलाता है। सो गाइज, बहुत सारी जो है स्पीसीज पाई जाती हैं silk worm की, लेकिन उनमें से सबसे ज़्यादा यूज़ में आने वाले Silk प्रोडक्शन के लिए वो है बॉम्बिक्स मोराई, ठीक है। बॉम्बिक्स मोराई जो स्पीसीज है silk worm की, वो सबसे ज़्यादा यूज़ में ली जाती है Sericulture के लिए, यानी Silk के प्रोडक्शन के लिए एंड silk worm के कल्टीवेशन के लिए। ये जो स्पीसीज है वो सबसे ज़्यादा यूज़ में ली जाती है। और मैक्सिमम Silk की अगर बात करें हम, भले वो इंडिया में हो जाए या फिर वर्ल्ड में हो जाए, सबसे ज़्यादा Silk का प्रोडक्शन भी इसी स्पीसीज से होता है, बॉम्बिक्स मोराई से, ठीक है। और इस स्पीसीज से जो निकलता है Silk, उसको हम बोलते हैं मलबरी Silk. मलबरी Silk इसको हम बोलते हैं। मरबर, मलबरी Silk हम इसको क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके जो लार्वा है, कैटरपिलर है, वो किस पे फीड करते हैं? वो मलबरी की पत्तियों पे फीड करते हैं, ठीक है। मलबरी की लीव्स जो हैं उन पे फीड करते हैं, यानी शहतूत की पत्तियों पे फीड करते हैं। इस वजह से हम इसको मलबरी Silk बोलते हैं, जो कि बॉम्बिक्स मोराई जो स्पीसीज है silk worm की, उससे प्राप्त होता है।
देन हम देखते हैं गाइस कि जो Silk वो, Silk है वो किससे बना होता है, उसका कंपोजिशन क्या होता है। तो Silk जो है वो फाइबर से बना होता है और ये जो फाइबर है, Silk जो फाइबर है वो भी दो प्रोटीन से मिलकर बना होता है। Silk फाइबर जो है वो दो प्रोटीन से बना होता है। फर्स्ट जो हो गया वो हो गया सेरिसी, सेरिसिन और दूसरा हो गया फाइब्रोइन, फाइब्रोइन, ठीक है। तो Silk फाइबर इन दो प्रोटीन से बना होता है। फाइब्रोइन जो कि Silk फाइबर का 80% पार्ट बनाता है, ठीक है, और बचा हुआ जो 20% पार्ट है वो सेरिसिन बनाता है। ओके, तो जो फाइब्रोइन है वो कोर एरिया में कंसंट्रेटेड होता है। कोर एरिया का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए ये कोई Silk फाइबर है और इसका जो ये बीच वाला एरिया है, ये वाला एरिया, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फाइब्रोइन है भाई, ठीक है, यहाँ पे फाइब्रोइन है। तो ये वाला जो एरिया है वो फाइब्रोइन बनाता है, लेकिन इसके जो सराउंडेड लेयर है, फाइब्रोइन के सराउंडेड लेयर है, ये किसकी बनी होती है, ये सेरिसिन की बनी होती है, ठीक है। तो फाइब्रोइन की जो सराउंडेड लेयर है वो सेरिसिन की बनी होती है। तो गाइज जो Silk है वो फाइबर से बना होता है और ये दो प्रोटीन से मिलकर बना होता है ये फाइबर, वो हो गया सेरिसिन और फाइब्रोइन, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 80% जो Silk है फाइबर है वो फाइब्रोइन से बनता है, जो कि कोर एरिया के अंदर जो है कॉन्सेंट्रेटेड होता है और कोर एरिया के सराउंडेड एक लेयर होती है सेरिसिन की, जो कि 20% ऑफ Silk जो बच गया वो बनाती है, ठीक है। तो आई होप समझ आ गया होगा कि जो Silk है वो किससे बना होता है, इसका composition क्या होता है। सो नेक्स्ट देखते हैं कि जो सेरिसिन लेयर है उसके अंदर कुछ पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं। पिगमेंट लाइक एज जेंथोफिल हो गया, ठीक है। सेरिसिन लेयर के अंदर कुछ पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं लाइक एज जेंथोफिल हो गया, ठीक है। तो ये जो पिगमेंट है ये क्या करेंगे, Silk को कलर देने का काम करेंगे और इसी वजह से जो ईच ऑफ Silk है वो क्या करता है, डिस्टिंक्ट कलर रखता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर रखता है। लाइक डिफरेंट स्पीसीज से डिफरेंट टाइप का Silk हमें प्राप्त होता है। लाइक मलबरी Silk जो हमने देखा था वो बॉम्बिक्स मोराई से हमें प्राप्त होता है, तो इसका जो कलर है वो येलो ग्रीन होता है। एरी Silk का अगर हम देखें तो इसका क्रीमी वाइट या फिर ब्रिक रेड हो सकता है। टसर Silk का जो कलर है वो कॉपर ब्राउन हो सकता है और मूंगा Silk का जो कलर है वो गोल्डन होता है, ठीक है। तो इन पिगमेंट के कारण जो कि सेरिसिन लेयर में प्रेजेंट होते हैं, इन्हीं पिगमेंट की वजह से डिफरेंट डिफरेंट जो Silk है उसका कलर डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है।
नेक्स्ट गाइज हम देखते हैं कि जो silk worm है उसका लाइफ साइकिल क्या है, ठीक है। सो, अगर silk worm की बात करें लाइफ साइकिल की, तो मोटा मोटा अगर हम यहाँ देख ले कि जो अडल्ट मोथ होता है, अडल्ट silk worm को हम मोथ बोलते हैं, ठीक है। अडल्ट वॉर्म, silk worm को हम मोथ बोलते हैं। जो अडल्ट मोथ होता है वो क्या करता है, मेटिंग करता है, और देन फीमेल जो मॉथ है वो क्या करेगा, एग को ले करेगा। अब ये एग का हैचिंग होगा और हैचिंग होने के बाद में लार्वा निकलेगा इनसे, और लार्वा क्या करता है, लार्वा फीड करता है, और फीड करने के बाद में ये धीरे-धीरे ग्रो करता है। और जब ये ग्रो करेगा उसके बाद में एक पर्टिकुलर स्टेज के बाद में क्या करेगा, ये कुछ एक सेमी लिक्विड सा, सेमी लिक्विड वो क्या करेगा, अपने माउथ से सीक्रेट करेगा। और ये जो सेमी लिक्विड है जो कि अपने माउथ से सीक्रेट कर रहा है वो उसकी बॉडी के चारों तरफ क्या हो जाएगा, स्पिन करता जाएगा। और स्पिन करने के बाद में इसकी बॉडी के चारों तरफ क्या हो जाएगा, उस ले एक लेयर का प्रोडक्ट प्रोडक्शन हो जाएगा, ठीक है, एक लेयर बन जाएगी, एक लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा। और इस लेयर को हम क्या बोलते हैं, इस लेयर को हम कोकून बोलते हैं, ठीक है। सो कोकून लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा किसके चारों तरफ, लार्वा के चारों तरफ, उस लिक्विड की वजह से जो अपने माउथ से वो सीक्रेट कर रहा है। अब कोकून का फॉर्मेशन हो गया। अब ये कोकून के अंदर ही लार्वा जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्यूपा में कन्वर्ट हो जाएगा। देन प्यूपा, प्यूपा से हम कोकून का जो लेयर है वो प्राप्त करते हैं। अब मैक्सिमम टाइम हम देखते हैं कि जो प्यूपा है उसी स्टेज में इस लार इस silk worm को क्या कर दिया जाता है, एक बॉइलिंग वाटर में डाल दिया जाता है और इसमें इनको मार दिया जाता है ताकि जो कोकून का लेयर है वो हमें पूरा का पूरा मिल सके, उसमें कोई हार्म नहीं हो। क्योंकि प्यूपा अब क्या करने वाला है, प्यूपा अब मोथ में कन्वर्ट होगा, तो मोथ में जब कन्वर्ट होगा ना तो वो कोकून लेयर से बाहर आएगा। अब कोकून लेयर से बाहर आएगा तो वो इस लेयर को क्या करेगा, तोड़ने की कोशिश करेगा और वो तोड़ के ही बाहर आता है। तो इसके क्या हो जाएंगे, टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। अब ये टुकड़े टुकड़े हो गए कोकून के, तो जो Silk का प्रोडक्शन हुआ था, जो Silk, Silk फाइबर था, वो पूरा एक Silk फाइबर होता है, जब वो टूट जाता है तो वो यूजलेस हो जाता है। तो वो यूज में आ सके इस वजह से प्यूपा स्टेज में इनको मार दिया जाता है और उनसे कोकून प्राप्त कर लिया जाता है।
देन वापस, लेकिन सभी को तो नहीं मारेंगे ना, क्योंकि मौत भी चाहिए ताकि नेक्स्ट जो साइकिल है वो भी चल सके और भी हमें लार्वा मिल सके ताकि और Silk का प्रोडक्शन हो सके। तो कुछ जो है वो आगे मौत में कन्वर्ट हो जाते हैं, मौत यानी कोकून से निकल जाते हैं और मौत बना लेते हैं एडल्ट मॉथ में, और वापस से ये मेट करेंगे, एक का ले करेंगे और वापस से ये साइकिल स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, सो ये थ्योरी है। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो Silk का सॉरी silk worm का लाइफ साइकिल है वो silk worm silk moth होती है। तो Silk मोथ में फीमेल जो है वो Silk मोथ में Silk फीमेल जो है वो लेज करती है एग को। देन उनकी हैचिंग से कैटरपिलर और लार्वा निकलते हैं। अब ये लार्वा जो है मलबरी लीव्स पे क्या करते हैं, फीड करते हैं और प्यूपा को राइज करते हैं। देन जो प्यूपा स्टेज होती है वो netted arounded weave is netted arounded by the silk worm to hold itself. मैंने बताया प्यूपा के चारों तरफ क्या होता है, एक लेयर का फॉर्मेशन हुआ हुआ होता है जो कि लार्वा ने करा था, और ये एक नेट टाइप में हो जाता है। कोकोन जो है वो एक नेट टाइप में हो जाता है, और प्यूपा एक ऐसे स्टेज है जो जो इनएक्टिव होती है, यानी यहाँ पे प्यूपा स्टेज में ये जो है वो फीड नहीं करती, यानी खाना नहीं खाती है कुछ भी। देन नेक्स्ट है कि after that it swings its head spinning a fibre made of a protein become a become a silk fibre. इसके बाद में ये अपने हेड को स्विंग करता है और स्पिन करता है एक फाइबर को जो कि प्रोटीन का बना है, और इसको Silk फाइबर हमें मिल जाता है यहाँ से। Then several caterpillars from a protective layer, layer around pupa and this covering is known as cocoon. जैसे कि मैंने बताया ये जो लेयर होती है वो कोकून कहलाती है, जो कि प्यूपा के चारों तरफ होती है, जो एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है, जो कि किसने बनाई थी, कैटरपिलर्स ने बनाई थी, यानी लार्वा ने बनाई थी। तो इस कोकून से हमें Silk थ्रेड मिल जाते हैं फाइनली। तो ये पूरा का पूरा जो है वो लाइफ साइकिल होता है। अगर फिर भी किसी को समझ नहीं आया हो तो यहाँ पे इस डायग्राम में पूरा का पूरा एक्सप्लेन कर रखा है। बाकी लाइफ साइकिल के बारे में इतना कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये डायग्राम जरूर बना के आ जाना। तो silk worm का लाइफ साइकिल यहाँ देखते हैं। देखो जो अडल्ट मोथ है वो क्या करेंगे, मेट करेंगे सबसे पहले, और मेट करने के बाद में जो फीमेल मॉथ है वो एग्स को ले कर देगी, ठीक है, और एग्स को ले करेगी। इन एग्स से क्या होगा, एक टीनी ब्लैक कैटरपिलर जो है एग्स को हैच करने के बाद में बाहर आ जाएगा। उसके बाद में क्या होगा, ये जो कैटरपिलर है वो मलबरी लीव्स पे फीड करता है और ग्रो करता रहता है, और इसके अंदर चार मॉल्टिंग स्टेज होती है। जब चौथी मॉल्टिंग स्टेज आती है तब क्या करता है ये, तब ये करता है कि जो कैटरपिलर है वो कोकून का फॉर्मेशन करने लग जाता है और अपने चारों तरफ वो मैंने बताया था लिक्विड अपने माउथ से सीक्रेट करता है, जो कि उसके चारों तरफ स्पिन होता जाता है और उसकी बॉडी के चारों तरफ क्या करता जाता है, एक लेयर का फॉर्मेशन करता जाता है और वो लेयर को हम क्या बोलते हैं, कोकून बोलते हैं, ठीक है। जब वो लेयर पूरी तरह से बन जाती है उसके बाद में लार्वा जो है वो प्यूपा में बदल जाता है और इस कोकून के भीतर ही प्यूपा प्रेजेंट है। इस कोकून के भीतर लार्वा था और लार्वा ने अपने आप को किसमें कन्वर्ट कर लिया, प्यूपा में। अब प्यूपा स्टेज में अब ये इसके चारों तरफ कोकी, कोकून है, उसको पीपल्स जो है यानी कि जो लोग हैं वो अनवाइंड कर लेते हैं इस Silk को, इस Silk थ्रेड को इस कोकून से, ठीक है। और किसके लिए, कुछ भी क्लॉथ्स वगैरह बनाने के लिए Silk के। देन प्यूपा जो है वो किसके अंदर चेंज हो जाता है, मोथ में चेंज हो जाता है। मोथ हम किसको बोल रहे थे, जो अडल्ट है, silk worm जब अडल्ट में कन्वर्ट होता है तो उसको हम मोथ बोलते हैं, जो कि कोकून से बाहर निकल के आता है। देखो यहाँ से देख रहे हो ये कोकून से बाहर निकल रहा है, तो देन वापस से ये अडल्ट मॉथ आपस में मेट करते हैं, वापस एग ले करते हैं और ये साइकिल जो है इसका silk worm का वापस चलने लग जाता है, ठीक है। तो आई होप अब तक तो silk worm का जो लाइफ साइकिल है वो इजीली आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं कि फर्स्टली हमने देखा कि एग को क्या करा था, ले कर करा था। जो एग है वो फर्स्ट स्टेज होता है लाइफ साइकिल का, silk worm की जो लाइफ साइकिल है उसकी, उसका जो फर्स्ट स्टेज होता है लाइफ साइकिल का वो है एग। जो एग लेड करती हैं फीमेल मॉथ, और ये जो एग होता है ये स्मॉल डॉट के जितना होता है, लाइक बहुत छोटा होता है, इतना डॉट कर दिया ना तो इतना बड़ा ये एग होगा ये, ठीक है। ये ये डॉट कितना बड़ा दिख रहा है, ये बहुत छोटे होते हैं मतलब। तो ये जो फीमेल मोथ है वो लगभग 350 एग्स को एक टाइम में क्या कर सकती है, ले कर सकती है। और in the spring time the eggs hatch due to the warmth in the air. जब एयर वार्म होती है तब ये एग हैच करे जाते हैं और ये जो पूरा प्रोसीजर है ये साल में एक बार हैपन होता है। सेकेंड स्टेज की बात करें उसको हम बोलते हैं silk worm, यानी कि जो हैच होने के बाद में उससे बाहर निकलता है उसको हम या तो लार्वा बोलते हैं या फिर कैटरपिलर लार्वा बोल सकते हैं या फिर उसको हम silk worm बोलते हैं, ठीक है। तो एक हेरी silk worm अराइज होता है जब एग को हैच किया जाता है। हेरी का मतलब कुछ इस टाइप का जो है वो लार्वा होता है, बहुत छोटा होता है, लेकिन उसके बाद में इसमें ग्रोथ होती रहती है silk worm में और वो मलबरी लीव्स पे फीड करता है और लार्ज अमाउंट में ये जो है फीडिंग करता है और लगभग थर्टी डेज तक ये फीडिंग चलती रहती है और उसके बाद में ये नेक्स्ट स्टेज में जो है वो चला जाता है अपनी प्रोसेसिंग करने के बाद में।
देन हम देखते हैं कि इसकी अपनी चारों तरफ क्या हो जाता है, कोकून का फॉर्मेशन कर लेता है, एक प्रोटेक्टिव लेयर जो है वो बन जाती है इसके चारों तरफ। और ये इसका जो साइज होता है एक स्मॉल कॉटन बॉल के समान हो जाता है इस कोकून का साइज, जो कि एक सिंगल थ्रेड होता है गाइज, ठीक है। अब कोकून है ना, लाइक ये कोकून ऐसे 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 एक वेब बन जा रहा है इसके चारों तरफ। ये पूरा का पूरा क्या है, एक ही थ्रेड है, ऐसे नहीं है कि टूटा हुआ है थोड़ा थोड़ा, लेकिन ये, ये ना पूरा का पूरा एक ही सिल्क थ्रेड है कोकून। इसके अंदर क्या होता है, लार्वा, ये रहा, ये लार्वा हो गया, इसने अपने चारों तरफ क्या बना लिया, प्रोटेक्टिव लेयर बना लिया, और इसी को हम कोकून बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये एक कॉटन बॉल के साइज़ का हो जाता है, छोटा सा होता है, वैसे बहुत बड़ा नहीं होता, और ये वाइट कलर का होता है लगभग हमें देखने को मिलता है, या फिर येलोइश हम देख सकते हैं। सो, जो नेक्स्ट स्टेज है वो है प्यूपा स्टेज। और प्यूपा स्टेज में हमने देखा कि ये मोशन लेस स्टेज होती है, यानी कि प्यूपा स्टेज में जो है वो फीडिंग नहीं होती है, वो खाना वाना कुछ नहीं खाती है, वो सब छोड़ देती है। प्यूपा स्टेज में जो लोग हैं इसको मार देते हैं, कोकून को निकालने के लिए बॉइलिंग वाटर में डाल के इनको मार देते हैं ताकि वो सिल्क थ्रेड को अनवाइंड कर सकें इजीली। देन फिफ्थ स्टेज है वो है मोथ, और इस स्टेज में जो प्यूपा है वो चेंज हो जाता है एडल्ट मॉथ में, और फीमेल मॉथ जो है वो लेज कर, ले करती है एग्स को मैटिंग करने के बाद में, और इसी तरह से जो लाइफ साइकिल है silk worm का वो वापस चलने लग जाता है। ये जो हमने इस डायग्राम में पढ़ा था गाइज, ठीक है, इसी को हमने थोड़ा सा डिटेल में नोट्स में थोड़ा सा पढ़ा है ताकि इजीली और आपको समझ आ जाएगा और इसके नोट्स भी आपको मिल सके, ठीक है। तो लाइफ साइकिल तक हमने पढ़ लिया कि जो silk worm का लाइफ साइकिल क्या होता है, लेकिन इसके बाद में होता है processing of silk. So extracting silk from the cocoon, cocoon से जो सिल्क है उसको एक्सट्रैक्ट करने के लिए जो प्रोसेस होती है वो प्रोसेसिंग ऑफ सिल्क के नाम से हम जान सकते हैं। और सिल्क जो है वो कोकून से सेपरेट किया जाता है और by exposing it to sunlight, इसको सनलाइट से एक्सपोज करके। After the reeling of silk is done, जब रीलिंग ऑफ सिल्क हो जाता है उसके बाद में क्या होगा, रीलिंग मतलब ये पूरा का पूरा लेयर बन जाएगा, तो सिल्क को अनवाइंड कर लिया जाएगा कोकून से और सिल्क थ्रेड जो है वो ब्लीच्ड कर लिए जाएंगे। ब्लीच्ड मतलब आ, शायद उसको वो कर लिया जाए, कलर्ड कर लिया जाए बाहर से, like artificially, and silk fibre से देन सिल्क थ्रेड बना लिए जाएंगे, ठीक है।
तो ये पूरा प्रोसेसिंग था, लेकिन इसमें फिर भी थोड़ा सा डिटेल में हमें पढ़ने की ज़रूरत है किसके बारे में, प्रोसेस ऑफ Sericulture के बारे में, जिसमें तीन प्रोसेसेस होती है, moriculture, silk worm rearing and silk reeling. ठीक है, ये तीनों जो प्रोसेसेस हैं ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे ताकि ये वीडियो जो है ज़्यादा लंबा ना हो जाए। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसको कवर करेंगे। तो आई होप गाइज जो वीडियो है वो आपके लिए यूजफुल रहा होगा और टॉपिक आपको समझ आया होगा। सो, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में, अपने कॉलेज ग्रुप के साथ में, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो वीडियोस की नोटिफिकेशन है वो भी आपको मिलता रहे। So thank you so much guys.